ओम नमः शिवाय, हर हर mahadev. इस दुनिया में जब कोई नहीं था तभी mahadev थे, और जब कोई नहीं रहेगा तभी mahadev ही रहेंगे। और mahadev की कृपा जिस पर हो जाए उसका जीवन सुखमय हो जाता है, उन्हें मोक्ष मिल जाता है, इसमें संशय नहीं है। शिव महापुराण में शौनक ऋषियों ने सूत जी से पूछा, भगवान mahadev किस पूजा से बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं? तो सूत जी ने कहा, भगवान mahadev पार्थिव पूजा से अति प्रसन्न होते हैं। पार्थिव शिवलिंग को बनाकर उसका पूजन किया जाता है, उसका रोज पूजन करके रोज विसर्जन कर देना चाहिए, क्योंकि पार्थिव शिवलिंग बनाकर रखा नहीं जाता। शिवपुराण में वर्णित है कि पार्थिव शिवलिंग की पूजा करने से संपूर्ण प्रकार के दुख दूर हो जाते हैं। जो पार्थिव शिवलिंग बनाकर एक भी बार अगर पूजा कर देते हैं तो उन्हें संपूर्ण सुखों की प्राप्ति हो जाती है। साथ ही उनकी या उनके परिवार में किसी की अकाल मृत्यु नहीं होती। भगवान mahadev की विविध प्रकार से पूजा की जाती है, लेकिन मिट्टी से पार्थिव शिवलिंग बनाकर यदि पूजा की जाए तो इससे बड़ी और कोई पूजा mahadev की है ही नहीं। पार्थिव शिवलिंग में शिवलिंग की ऊंचाई अपने हाथ के अंगूठे के बराबर और मोटाई कनिष्ठिका उंगली के बराबर रखी जाती है। शिवपुराण में वर्णित है कि पार्थिव शिवलिंग की पूजा स्त्री और पुरुष दोनों ही कर सकते हैं। सफ़ेद मिट्टी से शिवलिंग अगर बनाई जाए तो विद्या मिलती है, और लाल मिट्टी से अगर शिवलिंग बनाई जाए तो इससे शरीर को शक्ति मिलती है। पीली मिट्टी से यदि शिवलिंग बनाया जाए तो इससे व्यापार में वृद्धि होती है। इतना ही नहीं, शिवपुराण इतना सिद्ध ग्रंथ है कि जीवन की ऐसी कोई भी समस्या नहीं जिसका समाधान इस ग्रंथ में ना हो। शिवपुराण में वर्णित है कि पांच सुगंधित चीजें यदि भगवान शिव के भोग में रखी जाए तो भगवान mahadev अति शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। वो पांच चीजें हैं इलायची, लौंग, पुष्प, कंकुल, जायफल। और इनमें ये भी वर्णित है कि जो भगवान mahadev का चावल का भोग लगाता है वो राजा हो जाता है, और जो महानैवेद्य का भोग लगाता है वो स्वर्ग को प्राप्त कर लेता है। वर्णन किया गया है कि कार्तिक महीने में जो गंगा पूर्णिमा पड़ती है, यदि उसमें भगवान mahadev की पूजा कर दी जाए तो शनि की दशा कभी भी परेशान नहीं करेगी। शिवपुराण में शौनक ऋषियों को सूत जी बताते हुए कहते हैं कि जो भगवान को भोग लगाते हैं परमात्मा उनके जीवन में किसी भी प्रकार की कमी नहीं रहने देता। जन्म मरण के बंधन से बचने के लिए हर व्यक्ति को भगवान के चरणों से जुड़कर रहना चाहिए, क्योंकि चाहे आप हो या हो हम, यदि पूरी धरती का मालिक बना दिया जाए तो भी भगवान के बिना कभी भी हमारा काम नहीं चलेगा। शंकर भगवान के भक्तों को, पुजारियों को कहा गया है कि जब आप mahadev की पूजा करें तो रविवार के दिन पंचगव्य से खुद स्नान जरूर करें। ऐसा श्लोक नंबर 111 में वर्णित है। और पंचामृत से भगवान को अवश्य नहलाएं। तो पंचगव्य में क्या क्या होता है तो लिखा है गौमूत्र, गाय दूध, गाय का दही, गाय का घी, गाय का गोबर, इसको एक में मिलाकर पंचगव्य बन जाता है। इसमें इतना कुछ आपको मिल जाएगा कि आप सोच भी नहीं सकती, आपको इधर उधर भटकने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। भगवान mahadev की ओम नमः शिवाय का जाप जो 36 करोड़ बार जप कर लेता है वो निश्चित रूप से भगवान mahadev का दर्शन कर लेता है।
है।
शिवपुराण में भगवान mahadev स्वयं कहते हैं कि जो मेरे ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करता है मैं उसके पास हमेशा वैसे ही रहता हूँ जैसे मैं नंदी और गणों के समक्ष रहता हूँ। इस ग्रंथ में वर्णन है कि जब हम ओम शब्द का उच्चारण करते हैं तो उस समय चाहे स्त्री हो या हो पुरुष, उसकी नाभि के नीचे ब्रह्मा जी आकर बैठ जाते हैं और नाभि से लेकर कंठ तक भगवान विष्णु निवास कर लेते हैं और मुख में स्वयं भगवान mahadev आकर बैठ जाते हैं। उस समय उस स्त्री या पुरुष का मुख मुख नहीं रह जाता बल्कि शिवलिंग का रूप धारण कर लेता है।